यहाँ से शुरू होता है आपका पहला प्रश्न। ध्यान रहे कि बिहार बोर्ड ने कई सेट बनाया है, बट आप क्वेश्चन को मिला लेंगे, इधर उधर क्वेश्चन दिया है बट क्वेश्चन सेम है, सेट अलग अलग है। तो यहाँ से देखेंगे आपका पहला क्वेश्चन शुरू होता है। पहला क्वेश्चन है, थोड़ा सा मैं इसको साइड कर लूँ। हाँ, तो पहला क्वेश्चन शुरू होता है, वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा है, तो दिए गए ऑप्शन में आप बताएंगे तो option C is the right answer 78%। आगे देखेंगे अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है कि प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है, ठीक है ना। तो option D is the right answer, सूर्य का प्रकाश, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज नामक पुस्तक किसने लिखी, ठीक है। तो तीसरा का सही उत्तर हो जाएगा डार्विन ने, ठीक है। अब अगला देखेंगे प्रश्न, प्रश्न संख्या चार, ओजोन में अणु, ओजोन के अणु में ऑक्सीजन की परमाणु की संख्या होती है, तो option C is the right answer, तीन होती है। अगला प्रश्न देखेंगे, पाँच नंबर प्रश्न है, पौधों में प्रकाश संश्लेषण का स्थान है, तो option B is the right answer, chloroplast. छः नंबर प्रश्न देखेंगे, परिशेषिका हिस्सा है, तो छः का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, तंत्रिका तंत्रिका, ठीक है। प्रश्न संख्या सात देखेंगे, ये खाद्य श्रृंखला में तीसरे पोषी स्तर पर हमेशा कौन रहता है, तो सात का सही उत्तर हो जाएगा आपका बी, मांसाहारी, ठीक है ना। और प्रश्न संख्या आठ देखेंगे, निम्न में से कौन से समूहों में केवल जैव निम्नीकरणीय पदार्थ है, तो option A is the right answer, घास, पुष्प तथा चमड़ा। अगला प्रश्न देखेंगे जरा। अगला प्रश्न है, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली अधातु है, तो option C is the right answer, bromine. अगला प्रश्न देखेंगे जरा। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में कौन से युग्म एकल विस्थापन अभिक्रिया प्रदर्शित करता है, तो दस का सही उत्तर हो जाएगा option B, A G N O three, ठीक है ना, एक्वस एंड कॉपर है। तो अगला प्रश्न देखेंगे जरा। अगला प्रश्न है ग्यारह, आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या होती है, तो option A is the right answer, सात होती है, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखेंगे बारह, पेंटेन में कितने संरचना समायोजी संभव है, ठीक है, तो बारह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, तीन, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखेंगे जरा, दही में कौन सा अम्ल है, तो option C is the right answer, lactic अम्ल, ठीक है। चौदह प्रश्न देखेंगे, चौदह नंबर, निम्नांकित में किस धातु को किरोसिन में डुबो कर रखते हैं, तो option B is the right answer, sodium हो जाएगा आपका। मिलाते जाएंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लीजिएगा, दोस्तों के पास भी शेयर कर लीजिएगा ताकि आपके दोस्त भी वो मिला लें, ठीक है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखेंगे। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कर रहा है l फोर सी थ्री के जल अपघटन से निम्नांकित में कौन बन बनता है, तो पंद्रह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, एल्कीन बनता है। सोलह नंबर प्रश्न देखेंगे, वह धातु जो सिर्फ अम्लराज में घुलता है, तो सोलह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ए यू, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखेंगे, लेंस की आवर्धन का एसआई मात्रक होता है, तो सत्रह का सही उत्तर हो जाएगा मीटर, ठीक है ना, ए ऑप्शन।
अठारह प्रश्न देखेंगे, किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होता है? तो अठारह का सही उत्तर हो जाएगा बी, काला। अगला प्रश्न देखेंगे उन्नीस नंबर, गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास कहलाता है। तो उन्नीस का सही उत्तर हो जाएगा सी, गोलीय दर्पण का द्वारक। अगला प्रश्न देखेंगे जरा, बीस नंबर प्रश्न क्या दिया है, किस दर्पण में दूर की वस्तु का प्रतिबिंब सदैव सीधा होता है? तो बीस का सही उत्तर हो जाएगा डी, समतल या उत्तल। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे इक्कीस नंबर, इक्कीस नंबर है अवतल दर्पण की फोकस दूरी होती है। तो इक्कीस का सही उत्तर हो जाएगा बी, ऋणात्मक। अगला प्रश्न देखेंगे बाईस नंबर प्रश्न है कि किस दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है? तो बाईस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, अवतल। अगला प्रश्न देखेंगे तेईस नंबर प्रश्न है, प्रकाश का प्राथमिक वर्ण है। तो तेईस का प्राथमिक वर्ण हो जाएगा नीला भी हो जाएगा, हरा भी हो जाएगा, लाल भी, तो इनमें से सभी हो जाएगा। तो ध्यान रहे इसका सही ऑप्शन हो गया ऑप्शन डी, इनमें से सभी, तेईस का डी हो जाएगा। अगला देखेंगे प्रश्न चौबीस है, तारों का टिमटिमाना प्रकाश की किस घटना को दर्शाता है? तो चौबीस का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, प्रकाश का अपवर्तन। अगला प्रश्न देखेंगे पच्चीस नंबर, पच्चीस नंबर प्रश्न है, निम्नांकित में कौन सी अधातु विद्युत का सुचालक है? तो पच्चीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ग्रेफाइट। अगला प्रश्न देखेंगे छब्बीस, बैटरी का अम्ल है। तो छब्बीस का सही उत्तर हो जाएगा H two S O four, option C is the right answer. अब सत्ताईस देखेंगे, कली चूना का रासायनिक सूत्र है। तो सत्ताईस का सही उत्तर हो जाएगा option C, C A O, calcium oxide. अट्ठाईस नंबर प्रश्न देखेंगे, आयोडीन युक्त नमक है। तो अट्ठाईस का सही उत्तर हो जाएगा, इसमें से तो मुझे नहीं लग रहा है, डी ऑप्शन हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम है। तो उनतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, कैल्शियम सल्फेट अर्धहाइड्रेट। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे, लौंग तेल किस प्रकार का सूचक है? तो option C is the right answer, गंधीय है। तेईस न, सॉरी इकतीस नंबर प्रश्न देखेंगे, घरेलू गैस एलपीजी का प्रमुख अवयव है। तो इकतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, प्रोपेन। अगला प्रश्न देखेंगे जरा, सी सिक्सटीन सी सिक्सटी फ्लो फुलेरिन की आकृति निम्नलिखित में किसके जैसी होती है? तो बत्तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, फुटबॉल जैसे। तैंतीस नंबर प्रश्न को देखिए, एक वयस्क मनुष्य के कितने दांत होते हैं? तो ये सभी को पता है, बत्तीस होते हैं, B is the right answer. अगला प्रश्न है, मस्तिष्क उत्तरदायी है। तो आप बताएंगे चौंतीस का सही उत्तर क्या होगा? हृदय स्पंदन के लिए भी है, शारीरिक संतुलन के लिए, सोचने के लिए भी, तो यहाँ पर ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा, इनमें से सभी। अगला प्रश्न देखेंगे, पैंतीस नंबर प्रश्न है, ट्रेकिया किस जीव का श्वसन अंग है? तो पैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, कॉकरोच।
छत्तीस नंबर प्रश्न देखें, शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो option C is the right answer, उपचयन हो जाएगा। सैंतीस नंबर प्रश्न देखें, पूर्ण विकसित अंडाशय कहलाता है, तो सैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा बीजांड ए। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे, एक स्त्री में कौन से लिंग गुणसूत्र मिलते हैं? तो अड़तीस का सही उत्तर हो जाएगा double X, B is the right answer. अगला प्रश्न देखेंगे, मृत मृतोपजीवी का उदाहरण है, तो option B is the right answer, गोबर छाता हो जाएगा उनतालीस का बी। चालीस नंबर प्रश्न देखें, गार्ड कोशिका को कौन सी भित्ति मोटी होती है? तो यहाँ पर चालीस का option A is the right answer, भीतरी, चालीस का आपका ए हो जाएगा। अगला प्रश्न जरा देखिए, आयोडीन को निम्नलिखित में किस द्रव में घोलने से टिंचर आयोडीन बनता है? तो इकतालीस का सही उत्तर हो जाएगा बी, ईथर। अगला प्रश्न देखिए बयालीस, डालडा में उपस्थित वसा अम्ल किस प्रकार किस प्रकृति का होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बयालीस का ए, संतृप्त। ठीक है, तैंतालीस नंबर प्रश्न देखेंगे, प्रोपेनॉन का क्रियाशील मूलक है, तो सी डबल बॉन्ड ओ होता है, option C is the right answer, तैंतालीस का सी हो जाएगा। अगला देखेंगे चौवालीस, इथिलीन है, तो इसका दिए गए ऑप्शन में से आप बताएंगे, तो चौवालीस का बी ओलिफिन हो जाएगा। ठीक है, पैंतालीस नंबर प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में कौन जीवाश्म ईंधन नहीं है? तो पैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा बायोगैस। ठीक है, छियालीस में देखेंगे, टिहरी बांध निर्माण का उद्देश्य क्या था? तो जल आपूर्ति, भूमि सिंचाई, बिजली उत्पादन, तो ये तीनों की जरूरत थी, तो इसलिए इनमें से सभी उत्तर हो जाएगा, option D is the right answer, छियालीस का डी। अब यहाँ सैंतालीस नंबर प्रश्न पर आइए, निम्नलिखित में कौन सा तत्व आसानी से इलेक्ट्रॉन का त्याग नहीं कर सकता है? तो सैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा सोडियम। ठीक है, अब अगला प्रश्न देखेंगे अड़तालीस, निम्नलिखित में किस तत्व में संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या सबसे अधिक है? तो अड़तालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे उनचास नंबर प्रश्न, किसी विद्युत बल्ब का अनुमतांक 220 वोल्ट है तथा 100 वाट है, जब इसे 110 वोल्ट पर प्रचलित करते हैं तब इसके द्वारा उपयुक्त शक्ति होगी, तो इसका उनचास का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी 50 वाट। अगला प्रश्न देखिए पचास, निम्नलिखित में कौन आ, किस कौन किसी लंबे विद्युत धारावाही तार के निकट चुंबकीय क्षेत्र का सही वर्णन करता है? तो पचास का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन डी, चुंबकीय क्षेत्र की संकेंद्रित क्षेत्र रेखाओं का केंद्र तार होता है। ठीक है ना, अगला प्रश्न देखेंगे जरा, अगला प्रश्न इक्यावन, प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक है, तो इक्यावन का सही उत्तर हो जाएगा ओम मीटर।
ठीक है, अब बावन नंबर प्रश्न देखेंगे, जब एक से अधिक प्रतिरोधक श्रेणीक्रम में जुड़े रहते हैं तब कौन सी भौतिक राशि उनमें समान रहती है? तो बावन का सही उत्तर हो जाएगा विद्युत धारा, option B is the right answer. और तिरपन नंबर प्रश्न देखेंगे, अनवीकरणीय ऊर्जा है, तो तिरपन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी कोयला से प्राप्त ऊर्जा। और चौवन नंबर प्रश्न देखेंगे, एक पारदर्शी गोलीय कवच की बाहरी त्रिज्या बीस सेमी तथा भीतरी त्रिज्या उन्नीस पॉइंट आठ सीएम, त्रिज्या आपतित प्रकाश के लिए यह कैसा व्यवहार करेगा? उत्तल लेंस की भांति, प्रिज्म की भांति, समांतर पट्टिका की भांति कि अवतल लेंस की भांति? I think अगर आपतित प्रकाश के लिए अगर बात करें तो मुझे इस क्वेश्चन में थोड़ा डाउट है, आप लोग मिला लीजिएगा बुक से, लेकिन मुझे लगता है कि ऑप्शन बी ही सही होगा, प्रिज्म की भांति होगा। तो चलिए ठीक है, देख लीजिएगा आप लोग। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर ऊर्जा के पचपन नंबर प्रश्न देखेंगे, ऊर्जा के दो अनवीकरणीय स्रोत है, तो पचपन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी कोयला तथा पेट्रोलियम। अगला छप्पन नंबर प्रश्न देखेंगे, उत्तम ऊर्जा का स्रोत है, तो छप्पन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, जिस आ, सभी गुण, जिसमें सभी गुण हो। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे संतावन नंबर, निम्न में किसे रासायनिक दूत कहा जाता है? तो संतावन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए पाचक रस। ठीक है, अंठावन देखेंगे आप जरा कि अंठावन नंबर है, पौधे के उत्सर्जी पदार्थ निम्न में से कौन है? तो पौधे के उत्सर्जी मुझे लगता है कि रेजिन, गोंद, टेनिन, आई थिंक इस क्वेश्चन में भी थोड़ा सा मुझे डाउट है, बट इनमें से सभी हो सकते हैं, बट आप लोग बुक से मिला लीजिएगा, मुझे लगता है कि इनमें से सभी ही होगा। एनीवे आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं उनसठ नंबर, मानव हृदय में को, कोष्ठों की संख्या कितनी होती है? तो ऑप्शन चार, सॉरी ऑप्शन डी हो जाएगा, चार होते हैं। ठीक है ना, उनसठ का option D is the right answer. साठ नंबर में देखेंगे, निम्न में से कौन हेट्रोक्राइनिन, हेट्रोकाइनिन ग्रंथि है? तो साठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी वृषण। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे जरा, पौधों में गैसों का आदान प्रदान होता है, तो इकसठ का सही उत्तर हो जाएगा रंध्र से, ऑप्शन बी। ठीक है ना, बासठ का देखेंगे आप, निम्नलिखित में कौन पुरुष हार्मोन है? तो बासठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी टेस्टोस्टेरोन। ठीक है ना, और तिरसठ का प्रश्न देखेंगे, किण्वन क्रिया पाई जाती है, तो तिरसठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी ईस्ट में। अगला प्रश्न देखेंगे चौंसठ, प्रकाश संश्लेषण होता है दिन में कि रात में? तो सीधी सी बात है चौंसठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए दिन में होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे, लेटेक्स सामान्यतः कहाँ पाया जाता है? तो पैंसठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसमें सभी पीला कनेर में, बरगद में, पीपल में। ठीक है, छियासठ नंबर प्रश्न जरा देखिए, मानव मूत्र में यूरिया की प्रतिशत मात्रा होती है, तो छियासठ का सही उत्तर हो जाएगा दो परसेंट। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे, भ्रूण का विकास होता है, तो सड़सठ का सही प्र सॉरी सड़सठ का सही उत्तर होगा, जैसे भ्रूण का विकास होता है तो सड़सठ का सिक्सटी सेवन नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन सी, गर्भाशय में। ठीक है, सिक्सटी एट नंबर प्रश्न को देखेंगे, निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो अड़सठ का A is the right answer, अवतल। ठीक है ना, अवतल लेंस का किया जाता है। अब अड़सठ था प्रश्न, अब आप देखेंगे अड़सठ के बाद उनहत्तर, उनहत्तर देखेंगे, लेंस की क्षमता का मात्रक होता है, तो उनहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, डायप्टर। ठीक है ना, अगला प्रश्न देखेंगे सत्तर, एक किलोवाट घंटा बराबर होता है, तो सत्तर का सही उत्तर हो जाएगा three point six into ten to the power six joule. अब इकहत्तर नंबर प्रश्न को देखिए जरा, प्रकाश का चाल न्यूनतम होता है, तो इकहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा कांच में, ऑप्शन डी, क्योंकि दिए गए ऑप्शन में कांच का घनत्व ज़्यादा है इसलिए प्रकाश का चाल उसमें न्यूनतम हो जाएगा। ठीक है, बहत्तर नंबर प्रश्न है, निम्न में किस लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है? तो बहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा उत्तल लेंस। ठीक है, option A is the right answer. तिहत्तर नंबर प्रश्न देखेंगे, ईंधन है। ठीक है ना, तो तिहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा इनमें से सभी, एलपीजी, लकड़ी, सीएनजी, सब क्या है, ईंधन है। ठीक है, अब अगला प्रश्न देखेंगे जरा, जीवाश्म ईंधन का उदाहरण है, तो चौहत्तर नंबर यानी सेवेंटी फोर नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर होगा पेट्रोलियम, कोयला दोनों है, तो option C is the right answer. ठीक है, यानी चौहत्तर का C is the right answer. अगला प्रश्न देखेंगे, अमोनिया क्लोराइड का जलीय विलयन होता है, तो पचहत्तर का सही उत्तर क्या होगा? तो अम्लीय होता है, option A is the right answer. आगे बढ़ते हैं, देखते हैं प्रश्न संख्या छिहत्तर, एथेन का आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स है, इसमें सहसंयोजक बंधनों की संख्या है, तो छिहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी सात। सतहत्तर नंबर प्रश्न देखिए जरा, शल्य चिकित्सा में टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए प्रयुक्त होने वाला रासायनिक पदार्थ है, तो यहाँ पर option C is the right answer, सतहत्तर का सी हो जाएगा, प्लास्टर ऑफ पेरिस। अब अगला प्रश्न देखिए जरा, किस पीएच मान वाला विलयन सबसे अधिक अम्लीय होगा? तो सबसे अधिक अम्लीय तो option A is the right answer एक, जितना ही कम रहेगा उतना ही ज़्यादा अम्लीय होगा, तो option A is the right answer, अठहत्तर का ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, इसको थोड़ा सा मैं और ऊपर कर लूँ। उनासी देखेंगे, उनासी नंबर प्रश्न है, एथाइन में कार्बन कार्बन परमाणुओं के बीच कितने सहसंयोजक सहसंयोजक बंधन होते हैं? तो उनासी का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, तीन बंधन होते हैं। उसके बाद से अंतिम प्रश्न है आपका, क्यूप्राइट निम्नांकित में किस धातु का अयस्क है? तो अस्सी का option C is the right answer. तो हम आपको बता दें कि यहाँ तक अगर आपका प्रश्न जो है कि पूरे हंड्रेड परसेंट जो है कि पूरे सॉल्यूशन हम आपको दे दिए। अब आप इसमें से मिला लें, अगर आप सच में चालीस में चालीस सही करके आए हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लीजिए, दोस्तों के पास शेयर भी कर दीजिए।